नमस्कार मैं हूं मदन राज और आप देख रहें राश्तिक्निश बनारस की धर्ती से चल कर मउपदार हैं स्विल्देव एक्तामंच की राष्टिय दक्ष अर्विंद राजभर मदादे की सोशालिस्ट हैं और खास करके बेच्चु में ज्यादा मिलते हैं अर्विंद जी बहुत बहुत धन्यवाद भाईया आपके इस चैनल को और आपके चैनल से जुड़े जितने भी स्रोतागर हैं देखने वाले हैं हमारे भाई बंदू सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है धन्यवाद है अर्विंद भाई इतना संगठन था राजबर समाज के भी बन हैं लेकिन सही दिशा निर्देश पर काम नहीं कर पा रहे हैं साध इसी वज़े से हमें यह संगठन बनाना पर रहा है तो हमारे इसाफ से संगठन वाले मिलें सब लोग यहीं बात बोलते हैं अब यह समझ मेंने याता कि कौन सा संगठन सीधा नहीं जा रहा है जी बिलकु पर बदल जाता है जैसे चुनामी रडिती आती है तो उस समय उनका ग्राउंड लेवल बदल जाता है वो किसी मुद्य पर नहटके अपने अलग मुद्य पर काम करने लगते हैं ठीक है तो शुरुगात कर लेते हैं लेकिन समापन अच्छे से नहीं कर पाते हैं बहुत बाद में नुक्सान होता है जी बिल्कुल आपकी बास सत्य है देखे यह तो हम नहीं कहेंगे कि सभी लोग का मकसद नहीं है पैसा कमाना आइसे समय में हमने देखा कि कुछ ऐसे भी लोग हैं जो की बड़ी ही मानदारी से ततपरता से अपने समाज के लिए जो की पुरा- पाट्रिकुलर या किसी का जाती सुचक नाम लेना हमारे सबसे ठीक नहीं है जिसका जैसा भी जो हो अपना करते रहे बस समाज की सेवा करते रहे हैं ठीक है आप जो बनाए सुवल्दे राजभर एक्ता मंच जब से मैं बनाया हूं और आप लोग जो भी हमें भाई करते हैं बहुत पहले से कि मैं बैसिकली पहले स्वास्त पर काम किया और उसका एक उधारण नहीं कई उधारण आपके सामने में यह बता नहीं है आप सोचल मीडिया से देखते रहे होंगे ब्याच्चू में जो कि मैं जो भी हमारे पुर्वांचल जीले से जो भी लोग आ तो आप मोव किस परपस्या हैं अभी मौ मैं कि अपने नीजी अपने नीजी कहते हैं कि अगर आपको समाज हो चाहे किसी भी चीज का हो उसकी तो सेवा मैं खुबी कर रहा हूं मेरे हिसाब से मैं कर रहा हूं और साथ आप लोग भी इस तीज को जानते हैं लेकिन मेरे मेरे पीछे मेरा परिवार है मेरा एक अलग हमारे बच्चे भी हैं उनकी भी भविश्क को हमें सवारना है तो इसलिए मैं ब्याच्चू के अलामा मैं एक नीजी प्रजेक्ट पर भी क यह करना पड़ रहा है अब लोग सभा चुना हो आएगा तो आपका संगठन के लोग किसे सपोर्ट करेंगे हमारा देखिए पहले तो मेरे संगठन का किसी भी राजनेतिक पार्टी से नप्रेवरित है और ना ही मैं किसी पार्टी को हूंगा कि आप लोग इसको उड़ दी लोग सभा चुश् 249마 धम लोग सभाक की लाथ करें तो हमारे लोग सभा में इस समयों वरतमान में जो हमारे देश के प्रधान मंदरी रगयान मोधी जी हैं और हमारे हां के सांसत भी है और बहुत ही सभाग की बात है और हम देख रहे हैं कि लगातार अपनी पदो के मंदारी से निर्वहन कर रहे हैं आगे देखा जाएगा अगर उनके जैसा कोई और आता है तो उन पर बिचाए व्यक्तिकेट विश्चेस में किसी की बारे में नहीं कर सकता हूँ हाँ हमें जो अच्छा लगेगा उनके करम अच्छे लगेंगे उनको मैं उस टाइम पर चुन के माध्यम से आप समाज में जितने भी मेरे समाज में संगठन बनाए गए हैं उन सभी लोगों से हां जोड़के मैं निवेदन कर रहा हूँ कटीवत प्रातना भी कर रहा हूँ कि आप लोग जिस मकसद से जिन उद्देशों को लेकर संगठन का निर्मार किये हैं उस समाज के लिए हमेशा तत्पर रहिए और एक सशक्त और प्रबल समाज बनाए और मेरा मानना है कि आप लोग अपने अपने संगठन के माध्यम से चहीं भी हैं जो भी काम कर रहा हैं वो समाज हितने कर रहें इसमें नो डाउट कोई सक नहीं है लेकिन थोड़ा सा ध्यान द अच्छे तरीके से निर्भण हो सके हैं और राजबर लड़ाई लड़ता हूं जबकि महीं से और जागो राजबर जागो टीम बोलते हैं कि में लड़ता हूं तो सच्चाई कौन लड़ रहा है कि जो कोट का फैसला आया हुआ था अभी बिगत कुछ महीने पहले की बात है तो जागो राजबर जागो जो कोर कमेटी एक बनी है हमारे बनारस की धर्ती से उन्होंने इस PIL को दाखिल किया हुआ था और उन्हीं के उस PIL के अगेंस में किस अस्तर का दर्जा मिलना चाहिए लेकिन दुविधा इसे बात किये सरना आपके चलल से माध्यम से मैं बताना चाहता हूँ चायो अनिर राजबर जी हो चायों प्रकाश राजबर जी सब मेरे समाज के हैं और जागो राजबर जागो कमेटी जो है वो भी अच्छा मेनत क करें सबको सुबकामना है अगरिम बढ़ाई है लेकिन मैं बस इतना ही कहना चाहूंगा कि आप लोग एक दिशा निर्देशित होके काम करें आरच्छड की जरूवत है समाज को मैं इसका कभी बगावत नहीं किया हूँ आरच्छड की जरूवत है लेकिन आरच्छड हमें क कुछ लोग गुश देखने को सुन्य को मिल रहा है कुछ लोग सिच की मांग करते हैं वेषल that वेवGG्षों करते हैं और फिर्मों करते हैं अब जर्नेल हैं तो इस पर जर्मल की बात अगर हम करें तो भाई हमारा इतिहाज धरवर जो भी रहा है उस अगेंस में वो सही है वो सही है अगर आप लोग इस्टी का रच्छर लेना चाहते हैं तो इसको सही तरीके से एक साथ एक संगठित होके लड़ाई लड़िए ताकि उसका एक अच्छा रिजल्ट आ सके प्रड़ाम आ सके ठीक है यह थे अरविंद राजवर जो बनारत से चलकर महुआ है इनका साब सब्सक्राइब काहाना है कि जो भी आरच्छर की लड़ाई रहे हैं वह यह कत्रित होके लड़ें पहले की बात छोड़िए आज की परिस्तिती में राजवरों को आरच्छर की सक्त जरूरत है आपकी क्याराय है आपके मिन कर दोड़ है